नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, जिला परिषद नागपुर द्वारा पिछले कई एपिसोड, कई वीडियो में हमने आपसे कहा है कि कई बार लोगों के बीच हमने जाकर भी ये चीज़ बातचीत की है कि आदिवासी क्षेत्र में खास करके कि पशु घोटाला एक बड़ा मामला सामने आया था, जिसमें करोड़ों का एक घोटाला था और जिसको लेकर के इससे पहले भी बावनकुले जी ने इस पर कहा था कि हम चौकसी करवाएंगे और अभी उन्होंने क्या कहा है हम आपको वो बताते हैं।
नागपुर जिला परिषद में तेईस करोड़ रुपए के माइनिंग फाउंडेशन का एक घोटाला अ, सामने आया था। लाभार्थी गलत चुने गए थे। देवेंद्र फडणवीस सरकार और एकनाथ शिंदे सरकार ने उसकी इंक्वायरी डिविजनल कमिश्नर के माध्यम से लगाई है। निश्चित रूप से जल्दी रिपोर्ट आएगा। लाभार्थी के चयन से लेके खरीदी तक सारे घोटाले उसमें हुए हैं। निश्चित रूप से उसका हम इंतजार कर रहे हैं।
दोस्तों, जो अधिकारी इस भ्रष्टाचार को जांच कर रहे हैं हम उनसे भी बातचीत करेंगे और आने वाले समय में हम आपको बताएंगे कि आखिर ये जांच कहां से कहां तक अभी पहुंचा है और इस पे आगे चल के क्या कार्रवाई होगी, इस पे भी हमारी पूरी नज़र बनी रहेगी। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया था कि हम आदिवासी के उस क्षेत्र में गए थे जहां पे कोई न्यूज़ वाला जल्दी नहीं जाता है और वहां जाने के बाद गरीब, पीड़ित, शोषित जो आदिवासी हमारे भाई थे उनसे हमने बातचीत की थी, आखिर उन्हें क्या समस्याएं थी और उनके साथ किस तरीके से अन्याय हुआ है जिला परिषद के इस स्कीम द्वारा। पशु घोटाला के स्कीम अभी तक हम इस स्कीम के ऊपर क्या कार्रवाई हुई है और कैसा घोटाला हुआ है, लगातार हम वीडियोस आपके सामने लेकर आ रहे हैं, लगातार हम आपको बता रहे हैं और आने वाले समय में भी हम गरीबों को न्याय दिलाने तक इस मुद्दे को लेकर चलते रहेंगे। आप देखते रहें INBCN NEWS वीर।